इस भेडिये को इंसान की खाल मिलती है, तो ये उस खाल को पहन लेता है, ये भेडिया अब इंसान के जैसा दिखने लगता है, इसके बाद ये चलते चलते एक सिटी में पहुंच जाता है, ये भेडिया यहाँ नौकरी ढूनने के लिए एक कमपनी में इंटरव्यू देता है और इसको नौकरी पर भी रख लिया जाता है कमपनी का बॉस इसके काम से खुश होकर इसकी सैलरी डबल कर देता है इसके कुछ दिन बाद ये एक बड़ा घर खरीद लेता है और एक सुन्दर लड़की से इसकी शादी भी हो जाती है ये अपनी पतनी के पालतु कुट्टे को खाना चाहता है अगले दिन ये एक बिल्ली खरीद कर घर ले आता है जैसे ही ये भेडिया उस बिल्ली को खाने बाला होता है तब ही इसकी बेटी बहां आ जाती है और बिल्ली को अपने साथ रख लेती है बहुत दिनों से इसने किसी जानबर को नहीं खाया ये अपने आपको रोक नहीं पाता और ओफिस में एक आदमी को काट लेता है ये देखकर सब लोग समझ जाते हैं कि ये असल में इंसान की खाल में भेडिया है और इसको मारने लगते हैं ये अपनी जान बचा कर बहां से भागता है तभी भागते भागते एक कार आकर इसको कुचल देती है और इसका काम यही खतम हो जाता है